क्यों सवी की दिल में बची रजट के लिए प्यार की घंटी क्या रजट और सवी पर होका कोई बड़ा हमला कैसे करेगा रजट गुंडो का सामना स्टारपलेस की सीरिल गुम है किसी की प्यार मैं मैं आए दिन कुछ ना कुछ नया ट्विस्स देखने को मिल रहा है इतना ही नहीं फिलहाल तो शो के मेकर्स रजट और सवी को करीब लाने की कोशिश में हैं इसके लिए मेकर्स लेकर आने वाले हैं शो की ओडियन्स के लिए एक ऐसा ट्विस्ट जो की आपके लिए काफी ही एंटरटेइनिंग होगा इसके साथ ही बता दें कि फिलहाल तो रजट और सवी सई की पेरेंट्स टीचर मीटिंग में होने वाले फंक्शन को अटेंड कर रहे होंगे जहांपर सवी ने सुनाई थी रजट से पहली बार अपनी मिनले की कहानी जिसे सुनकर सई काफी ही खुश हो गई थी लेकिन इसी के साथ ही बता दें कि स्कूल में होने वाला है एक ऐसा गेम जहांपर हस्बेंस को अपनी वाइवस को कुछ और्नामेंट्स के साथ रेडी करना होगा जिसमें पार्टिसपेट करने के लिए बागी के स्टूडेंट्स के पहरें स्टेज पर चले जाते हैं और अपनी वाइवस के लिए सारी जोलरी ले लेते हैं लेकिन बता दे कि रजट और सभी इस गेम में पहले तो हिस्सा नहीं लेते लेकिन फिर साथ के कहने पर वो दोनों भी स्टेज पर चले जाएंगे जहां पर जब रजट सभी को रेडी करने के लिए जोलरी देखेगा तो उसे कुछ नहीं मिलेगा वहीं सभी भी अपना माथा पीटती हुई नजर आएगी लेकिन बता दे कि रजट सभी को रेडी करने वाला है फूलो की जोलरी से इतना ही नहीं वो उसे फूलो की जोलरी को पहनाते हुए नजर आएगा जिसे देखने के बाद खुछ सभी भी हैरान रह जाएगी और इस तरह से ही टास्क को अपने अनोखे अंदाज से पूरा करते हुए रजट और सभी ये कॉंपिटिशन भी जीट जाएगे जिसके बाद सभी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं होगा और फिर तीनों घर के लिए रवाना हो जाएगे लेकिन इसी बीच होने वाला है रजट की कार पर एक बड़ा हमला जिसके बाद वहाँ पर कुछ गुंडे आ जाएंगे जो की रजट से भिड़ते हुए नजर आएंगे ऐसे में रजट सभी और सभी की जान बचाने के लिए करने वाला है उन गुंडों की खूब पिटाई जिसे देखकर सभी और सभी दोनों ही काफी ही इंप्रेस हो जाएंगे लेकिन इसी बीच हालातों को विगरता देख सभी पुलिस टेशन कॉल कर देगी जिसके चलते वहाँ पर पुलिस आ जाएगी और उन गुंडों को गुरिफतार कर लेगी ऐसे में रजट को ऐसे गुंडों से अकेले सामना करते देख सभी रजट से काफी ही इंप्रेस हो जाने वाली है इतना ही नहीं वो उसे सुपर हीरो भी कहे कि जिसके बाद वो घर जाकर लगाने वाली है रजट की चोट पर मरहम सभी को यू रजट का ख्याल रखते देखकर राजेंद्र को काफी ही खुशी मिलती है वहीं दूसरी तरफ मरन भाई और अमन आपस में रजट और सभी के बारे में बात करते नज़र आएंगे लेकिन उनकी ये करीबी देखकर लगी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता जिसके चलते वो उन दौनों को फिर से अलग करने के लिए बनाने वाला है कोई नया प्लान लेकिन अब ऐसे में ये देखना तो काफी ही इंटरस्टिंग होगा कि क्या सभी के दिल में सच में आ जाएगी रजट के लिए कोई फीलिंग्स कि सच में रजट बन जाएगा सभी की नजरों में सुपर हीरो क्या होगा सीरियल में नया ये हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इस सीरियल दे चोड़ी सभी खबरों के लिए फॉलो और सब्सक्राइब करें इंस्टाफीट को